CPU के पावर बटन में ना पावर आ रही है, ना CPU start हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। तो ऐसे कंडीशन में क्या करना चाहिए? Monitor के ऊपर कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ भी नहीं। एक मिनट के बाद आपका कंप्यूटर बंद हो रहा है। पाँच से छह मिनट लग रहा है विंडोज लोड होने के लिए, डेस्कटॉप के आइकॉन्स आने के लिए पाँच से छह मिनट। CPU के अंदर से आवाज आ रही है, Beep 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 beep. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे 10 प्रॉब्लम्स या फिर 10 कंडीशंस जो आप कंप्यूटर स्टार्ट करते समय आपको फेस करने पड़ सकते हैं, आपके कंप्यूटर में ये एरर आ सकते हैं। तो ऐसे कौन-कौन से कंडीशंस है और उसका क्या-क्या Solution है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं Satish, complete technology चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। शुरू करते हैं interesting topic. Condition number one, condition number one ये है कि आपने आपके CPU का बटन प्रेस कर दिया और वहां पे कुछ भी नहीं दिखाई दिया। मतलब CPU के पावर बटन में ना पावर आ रही है, ना CPU start हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। तो ऐसे कंडीशन में क्या करना चाहिए? ऐसे कंडीशन में सबसे पहले आपके कंप्यूटर में पावर आ रहा है कि नहीं आ रहा है ये चेक करना चाहिए, यानी कि आपको पावर केबल चेक करना चाहिए जो आपके एसएमपीएस को लगा हुआ है, राइट। सबसे पहले पावर केबल टेस्ट कीजिए। पावर केबल टेस्ट करने के लिए आपके पास टेस्टर होना चाहिए। टेस्टर की मदद से आप चेक कर सकते हैं कि भाई उसमें पावर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ओके, पावर केबल आपने चेक किया। अगर आपके पास टेस्टर नहीं है तो मल्टीमीटर होना चाहिए। मल्टीमीटर कुछ इस तरह दिखता है, स्क्रीन के ऊपर मैं दिखाता हूँ, और मैंने हार्डवेयर के पूरे के पूरे ट्यूटोरियल में मल्टीमीटर का यूज भी बताया है, राइट। तो मल्टीमीटर से आप चेक कर सकते हैं पावर केबल को। पावर केबल आपने चेक कर लिया, पावर केबल प्रॉपर है। अब आपको चेक करना क्या चाहिए, पहले तो आपने पावर चेक कर लिया, पावर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पावर आ रहा है एसएमपीएस के अंदर। अब एसएमपीएस वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये आपको चेक करना चाहिए, तभी आपको Solution पता चल जाएगा इसका धीरे धीरे, राइट। तो अभी आप एसएमपीएस चेक कर रहे हो, तो एसएमपीएस चेक करते समय आपको ग्रीन और ब्लैक वायर शॉर्ट करनी होती है। ये मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, इसके ऊपर, ऊपर आई बटन में लिंक देता हूं, डिटेल वीडियो बनाया कि भाई एसएमपीएस चल रहा है कि नहीं चल रहा है वो कैसे आप चेक कर सकते हैं आपके कंप्यूटर में, पावर सप्लाई जिसे हम बोलते हैं कंप्यूटर का। तो बेसिकली उसे आपको चेक करना है, और वो चेक होने के बाद उसमें भी पावर आ रहा है तो उसके बाद नीचे आपको मदरबोर्ड में जो एसएमपीएस का एटीएक्स पावर केबल लगता है ना, वहां पे जाना चाहिए। मतलब आपको स्टेप बाय स्टेप मैं फ्लो बता रहा हूं ट्रबल शूटिंग का। याद रखिए, जब कभी भी आप कंप्यूटर खुद से रिपेयर करना चाहते हो तो ये ट्रबल शूटिंग स्टेप आपको हमेशा याद रखना है, क्योंकि जनरली हम क्या करते हैं, डायरेक्टली CPU खोल देते हैं। CPU खोलने की जरूरत नहीं रहती है। पावर बटन प्रेस करने के बाद लाइट नहीं आ रही तो पहले पावर केबल चेक करो, फिर एसएमपीएस, बाद में CPU खोलो और एसएमपीएस चेक कर लो। एसएमपीएस में पावर आ रही है, पावर केबल प्रॉपर है, एसएमपीएस में पावर आ रही है। अब आपको जाना है मदरबोर्ड के ऊपर, जहां पे आपका एटीएक्स पिन लगता है, जो एसएमपीएस से पावर आता है वो मदरबोर्ड पे जहां पे लगता है उसे निकालकर आपको लगाना चाहिए, राइट। और इसके बाद भी अगर यहाँ पे इसमें प्रॉब्लम ट्रबल शूट नहीं हुआ तो आपको फिर मदरबोर्ड चिप लेवल वाले के पास देना पड़ेगा, क्योंकि वहां पे पावर इन नहीं हो रहा है, यानी कि वहां पे कुछ तो चिप लेवल का प्रॉब्लम है। पहला Solution मैंने आपको बता दिया कि भाई CPU का बटन प्रेस करने के बाद पावर नहीं आया तो क्या करना चाहिए। कंडीशन टू की तरफ बढ़ते हैं।
अब कंडीशन टू में आपने CPU का बटन स्टार्ट कर दिया, उस टाइम पे वहाँ पे लाइट लग गई, CPU के अंदर फैन है वो भी घूमने लग गया और एसएमपीएस का फैन भी घूम रहा है। तो अभी इसका मतलब ये है कि आपका CPU तो स्टार्ट हो रहा है, लेकिन स्क्रीन के ऊपर कुछ भी डिस्प्ले नहीं आ रहा है, Monitor के ऊपर कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ भी नहीं। तो ऐसे केस में सबसे पहले आपको चेक करना क्या चाहिए, आपको आपका कंप्यूटर खोलना चाहिए और उसमें रैम आपको निकाल के चेक करना चाहिए। रैम को निकालना है, उसे क्लीन करना है इरेजर से। रैम को इरेजर से क्लीन करने के ऊपर भी वीडियो बनाया है मैंने, इसके ऊपर ऑलरेडी सेपरेट वीडियो बनाया है जो कि आपको सारे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप एक एक करके उन्हें देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में ओवरऑल आइडिया दे रहा हूँ कि करना क्या चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि करना क्या है, ट्रबल शूटिंग कैसे करना है। हमने हार्डवेयर तो जान लिया, हमने हार्डवेयर कोर्स भी सीख लिया Satish सर से। अगर अभी तक आपने मेरा कोर्स नहीं देखा है हार्डवेयर का तो डिस्क्रिप्शन में लिंक देता हूँ हार्डवेयर कोर्स की भी, वो देख लेना। देख लेना मतलब वो कोर्स एक्चुअली पेड है, लेकिन सर्टिफिकेट के साथ वो कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हैं। प्रीमियम कोर्स और काफ़ी एडवांस लेवल का कोर्स है हार्डवेयर का। तो फिलहाल तो मैं आपको बता रहा था कि भाई सेकेंड ट्रबल शूट क्या है। अगर आपने पावर बटन प्रेस किया, लाइट भी ऑन होगी, लेकिन डिस्प्ले नहीं आ रहा है, तो उस केस में आपको रैम क्लीन करना है, रैम इरेजर से प्रॉपर क्लीन करना है जो उसके गोल्डन पॉइंट्स रहते हैं। उसके बाद रैम लगा के देखना है दोबारा, अगर डिस्प्ले आ गया तो वेल एंड गुड, नहीं आया तो रैम के बाद आपको जाना है CPU और मदरबोर्ड की तरफ। तो आपको CPU डिटैच करना है, निकालना है। CPU कैसे निकालना है वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक उसका छोड़ देता हूँ। तो CPU निकाल लेना है। CPU निकालने के बाद CPU थोड़ा सा हीट सिंक वगैरह Solution लगा के वापस उसे अटैच कर देना है। और इसके बाद भी डिस्प्ले नहीं आ रहा है तो आपको मदरबोर्ड क्लीन कर लेना है। और ये तीनों भी चीज़ें करने के बाद डिस्प्ले नहीं आ रहा है तो फिर चिप लेवल, ओके, ये चीप लेवल का काम हो गया। तो आपके एरिया में जो चीप लेवल का काम करते हैं उनको आप अपना मदरबोर्ड दे सकते हैं। तो कंडीशन टू का Solution तो मैंने आपको बता दिया, आप कंडीशन थ्री की तरफ बढ़ते हैं। अब तीसरा कंडीशन मैं आपको बताऊं कि CPU का बटन आपने फिर से प्रेस किया और इस बार CPU के अंदर से आवाज़ आ रही Beep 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 beep, ऐसी आवाज़ आएगी और कोई आवाज़ नहीं आती CPU से, <laughs> बता रहा हूँ। तो ऐसी आवाज़ बार बार आ रही है तो आपको समझ जाना है कि एक ही इशू है, वो है रैम का इशू। तो आपको रैम को निकालना है, क्लीन करना है, लगाना है और फिर से बीप वैसे आ रहा है तो रैम हटा देना है, दूसरी रैम लगा, लगा के देखना है। मतलब सेम डी डी आर टू है तो D D R two, D D R three है तो D D R three, RAM के ऊपर लिखा रहता है, राइट। वो रैम आपको दोबारा वैसे ही दूसरी रैम लगा के चेक करना है। ये रैम का ट्रबल शूटिंग है, ये कंडीशन आपको याद रखनी है। तो तीसरी कंडीशन क्लियर, अब चौथी कंडीशन की तरफ बढ़ते हैं। अब चौथी कंडीशन जो कि मेरे एक स्टूडेंट ने भी मेरे साथ शेयर की थी, आ, मैं आपको वीडियो भी दिखाना चाहूँगा। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि भाई आ, उनके Monitor पे यहाँ पे बस BIOS का जो है ना रीडिंग्स आ रहा है, आगे विंडोज़ लोड नहीं हो रहा है। CPU start हो रहा है, Monitor पे कुछ ब्लैक स्क्रीन पे कुछ टेक्स्ट दिखाई दे रहा है और आगे विंडोज़ नहीं लोड हो रहा है, डेस्कटॉप नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। तो ऐसे केस में क्या Solution होगा?
ऐसे केस में ना आपको रैम क्लीन करना है, रैम को हाथ ही नहीं लगाना है, ना आपको CPU को क्लीन करना है, ना मदरबोर्ड को निकालना है, कुछ नहीं करना है। ऐसे केस में आपको डायरेक्ट हार्ड डिस्क की तरफ बढ़ना है। जी हाँ, आप कंप्यूटर को खोलो, हार्ड डिस्क की केबल्स जो होती है ना, एक पावर केबल रहती है, एक साटा केबल रहती है, आपको सामने मैं दिखाता हूँ। साटा केबल और पावर केबल, इन दोनों को निकालो, इन दोनों को निकाल के दोबारा लगाओ और ट्राई करो कि देखो फिर से वो विंडोज़ लोड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर विंडोज़ फिर भी लोड नहीं हो रहा है तो समझ जाना कि ये केबल प्रॉपर लगी हुई है, राइट। ये केबल प्रॉपर लगी हुई है, प्रॉब्लम कहाँ पे? केबल में नहीं है, केबल में नहीं प्रॉब्लम तो किस में हो सकता है? हार्ड डिस्क के अंदर जो विंडोज़ इंस्टॉल है उसमें प्रॉब्लम है। आपको विंडोज़ को रीइंस्टॉल करना पड़ेगा, विंडोज़ की फाइल करप्ट हो गई रहेगी। विंडोज़ अगर करप्ट है तो आपके कंप्यूटर में डिस्प्ले तो आएगा, आपके मॉनिटर पे डॉस की स्क्रीन दिखाई देगी, ब्लैक स्क्रीन पे व्हाइट टेक्स्ट आएंगे, उसे हम डॉस का जो लोडिंग रहता है ना, पहले बायोस लोडिंग बोलते हैं बेसिकली, तो बायोस लोडिंग होगा, लेकिन बायोस के आगे विंडोज़ नहीं आएगा। और विंडोज़ इसीलिए नहीं आ रहा है क्योंकि वो करप्ट हो चुका रहेगा या फिर हार्ड डिस्क की पिन लूज हुई रहेगी। तो ये दो ही चीज़ें हैं, ये दो ही Solution आपको याद रखने हैं और इसकी तरफ ही बढ़ना है। नहीं तो आप रैम बदलोगे, फिर मदरबोर्ड क्लीन करोगे, ये सब चीज़ें करनी नहीं है क्योंकि सब कुछ चालू है। मदरबोर्ड CPU चालू है, आपका CPU ऑन हो रहा है इसीलिए तो डिस्प्ले आ रहा है, रैम भी चालू है इसलिए तो डिस्प्ले आ रहा है, मदरबोर्ड चालू है इसलिए तो डिस्प्ले आ रहा है। <laughs> याद रखिए ये चीज़, हार्ड डिस्क की तरफ जाना है और विंडोज़ को आपको रीइंस्टॉल करना पड़ेगा। ये दो मैंने सॉल्यूशंस बताए। अब बढ़ते हैं पांचवें कंडीशन की तरफ। अब पांचवी कंडीशन ऐसे कि आपने CPU start किया, सब कुछ स्टार्ट हो गया, विंडोज़ भी लोड हो गया, डेस्कटॉप भी दिख रहा है, और अचानक एक मिनट के बाद आपका कंप्यूटर बंद हो रहा है। एक मिनट के बाद आपका कंप्यूटर बंद हो रहा है, चालू हो रहा है, एक मिनट के बाद बंद हो रहा है। तो ये इस, इस केस में एक बात याद रखनी है कि भाई जो आपका CPU ना वो ज़्यादा हीट हो रहा है, उसका जो हीट सिंक लगा हुआ रहता है ना, यानी कि हीट सिंक का एक नीचे मटेरियल रहता है और ऊपर फैन लगा रहता है, तो वो जो हीट सिंक है वो प्रॉपरली CPU के साथ अटैच नहीं है। अगर वो अटैच होते हीट वो खींच लेगा, मतलब CPU की जो हीट है वो खींच लेगा और फैन से वो कूल कर देगा उसे, लेकिन वो प्रॉपर अटैच नहीं होता है या हीट सिंक Solution जो होता है ना वो प्रॉपरली उसके ऊपर लगाया हुआ नहीं है। तो वो आपको लगाना है, CPU को प्रॉपर टाइट पैक कर देना है अंदर, राइट। CPU के लॉक भी डिले हो सकते हैं, तो वो उस केस में क्या होता है, CPU गर्म होता है और एक मिनट के बाद बंद होता है। तो अगर आपका CPU एक एक मिनट के बाद बंद हो रहा है तो ये आपको चीज़ करनी पड़ेगी, याद रखिए। करना क्या है, CPU के ऊपर जो लगा हुआ फैन है वो या फिर हीट श्रिंक है वो प्रॉपरली लगा हुआ रहना चाहिए। कंडीशन नंबर पाँच के बाद कंडीशन नंबर छः की तरफ बढ़ते हैं। कंडीशन नंबर छः में ऐसा है कि आपने CPU start किया, लेकिन starting के लिए पाँच से छः मिनट लग रहा है, विंडोज़ लोड होने के लिए, डेस्कटॉप के आइकॉन्स आने के लिए पाँच से छः मिनट, आप तंग हो गए यार कब चालू होगा, राइट। तो ऐसे केस में प्रॉब्लम कहाँ पे, प्रॉब्लम है ऑपरेटिंग सिस्टम में। जो सिस्टम फाइल है, ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइल्स, वो प्रॉपरली लोड नहीं हो रही है। इसका रीज़न ये होता है कि आपने उसे बहुत सारा काम दे दिया है, बहुत सारी खिचड़ी कर दी उसमें, राइट, सिस्टम ड्राइव में। तो आपको ऐसे केस में विंडोज़ को रीइंस्टॉल करना ही अच्छा रहेगा। रीइंस्टॉल करेंगे तो पता है ना क्या होगा, रीइंस्टॉल करेंगे तो सारी सिस्टम फाइल प्रॉपरली अरेंज हो जाती है, लेकिन रीइंस्टॉल करते समय आपको आपके जो लाइसेंस वर्जन के सॉफ्टवेयर है उसके लाइसेंस की अलग सा होनी चाहिए आपके पास, निकाल के रखनी है और उसके बाद आप इसे री इंस्टॉल कीजिए। हार्डवेयर वाले के पास री इंस्टॉल करोगे तो हार्डली वो पाँच सौ छः सौ रुपये लेता है, लेकिन आप अगर मेरा ट्यूटोरियल सीख के इंस्टॉल करोगे तो फ्री में हो जाएगा, राइट। आप जितनी बार चाहिए उतनी बार कर सकते हो। और मेरा कोर्स ही हार्डवेयर का लगभग पाँच सौ छः सौ रुपये में आ जाता है, जो हार्डवेयर वाले के पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। आपको डिस्क्रिप्शन में कोर्स की लिंक दे दी है और साथ ही में इसका फ्री वीडियो भी अवेलेबल है। अगर आप फ्री में देखना चाहते हो तो फ्री भी देख लीजिए। बस हार्डवेयर कोर्स में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें सीखने मिलेगी और सर्टिफिकेट भी मिलेगा। सो, फिलहाल तो छठी नंबर केस क्या होती है मैंने आपको बताई। सातवीं नंबर केस की तरफ बढ़ते हैं। सातवीं नंबर केस में एवरीथिंग इज ओके, लेकिन Monitor का जो है ना कलर बदल रहा है। जैसे मैं अभी आप पे ये दिखा रहा हूँ आपको कि यार ये Monitor का कलर यहाँ पे बदल रहा है। इसका <laughs> कारण ये होता है कि आपका जो वीजी है ना, वीजीए केबल, वो डैमेज है, कहीं ना कहीं पे प्रॉब्लमेटिक है वो। बाकी CPU में कुछ प्रॉब्लम नहीं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार CPU में कुछ प्रॉब्लम हो चुका है। नहीं, CPU में नहीं है। ये जो वीजीए केबल रहती है ना Monitor की, जो मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूँ, इसे आपको बदलना होगा। अगर आपके Monitor के कलर बदल रहा है, रंग बदलू गिरगिट जैसा Monitor हो रहा है, बार बार कलर बदल रहा है, तो आपको बदलना होगा क्या, वीजीए केबल, राइट, या फिर एचडीएमआई केबल रहेगा। तो एचडीएमआई केबल में ऐसे इश्यूज नहीं आते, मेरे ऑफिस में जो H D M L, H D M I C P Us है उसमें नहीं है, लेकिन एक वीजीए पुराना Monitor है तो उसमें ये इशू आ रहा है, तो मैंने आपको दिखा दिया। ऐसा इशू अगर आपके साथ है तो ये चीज़ कर लो। कंडीशन नंबर एट की तरफ बढ़ते हैं। आपके लैपटॉप से Beep साउंड आ रहा है लैपटॉप स्टार्ट करते ही, या फिर लैपटॉप स्टार्ट हो गया और अभी दिखाई दे रहा है कि कोई कीबोर्ड की एक की प्रेस, लॉन्ग प्रेस है, वो प्रेस हो रही है, हो रही है, हो रही है। तो इसका मतलब ये है कि आपको लैपटॉप का कीबोर्ड बदलना है। जो कीपैड है बेसिकली लैपटॉप का, उसमें मॉइस्चर आ गया है। याद रखिए, अगर उसमें मॉइस्चर आता है तो आपको ऐसे केस में लैपटॉप का कीपैड बदलना होता है। देखिए, अगर आप ब्रांडेड कीपैड लेते हो तो 1200 से लेकर 2000 के बीच में या 2000 ढाई हज़ार के बीच में आ जाता है ब्रांडेड कीपैड, वही कंपनी का वही ब्रांड का। लेकिन मार्केट से अगर आप लोगे तो 600-700 रुपये में भी कीपैड पूरा रिप्लेस होके मिल जाता है। अगर आप अपने लैपटॉप का कीपैड बदलना चाहते हैं और ऐसा नहीं करना चाहते तो आप उस कीपैड को डिटैच कर सकते हैं, लैपटॉप के कीपैड को, और डिटैच करके दूसरा यूएसबी कीबोर्ड लगा सकते हैं, आपकी मर्जी। तीन सौ रुपये में यूएसबी कीबोर्ड भी मिल जाता है। सो ये थी केस नंबर एट। अब बढ़ते हैं नाइन की तरफ। अब इस केस में मैं आपको बताऊं कि CPU में आपने Lan कार्ड में Lan cable लगा दिया, जैसे कि मैं स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूं, Lan cable आपने यहाँ पे लगा दिया, लेकिन फिर भी कंप्यूटर में इंटरनेट कनेक्ट नहीं हो रहा है, आपको ये क्रॉस साइन दिखा रहा है इस तरह का, जैसे मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। तो इसका मतलब ये है कि आपके कंप्यूटर में नेटवर्क ड्राइवर इंस्टॉल नहीं है, आपको नेटवर्क ड्राइवर इंस्टॉल करने पड़ेंगे। नेटवर्क ड्राइवर इंस्टॉल करने के लिए आप सिंपली गूगल पे जा सकते हैं और सर्च कर सकते हैं नेटवर्क ड्राइवर, उससे आपको रियलटेक के नेटवर्क ड्राइवर मिलते हैं। बहुत सारे नेटवर्क ड्राइवर रहते हैं, वो आपके मदरबोर्ड को जो सपोर्ट होंगे वो आप इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर मदरबोर्ड जब आपने खरीदा है, कंप्यूटर जब खरीदा तो उसके साथ एक ड्राइवर की सीडी मिलती है, उसे आप री इंस्टॉल कर सकते हैं, तब जाके वो Lan cable लगाने से फ़ायदा होगा। याद रखिए, राइट। ये ज़्यादातर प्रॉब्लम्स कंप्यूटर में आते हैं, इसलिए मैंने आपके साथ शेयर कर दिया।
कंडीशन नंबर टेन, ये बहुत ही सिंपल सी कंडीशन है। आपने CPU का बटन स्टार्ट कर दिया और CPU के अंदर से नॉइज आ रहे हैं, तो ये नॉइज कुछ और नहीं है, अंदर ड्रिल मशीन नहीं चल रहा है, अंदर जो फैन है उसके अंदर आपके जो मदरबोर्ड या पावर सप्लाई जिसकी भी है केबल कहीं ना कहीं पे टच है, याद रखिए वो केबल टच है इसलिए फ़ैन से आवाज़ आ रहा है। या बहुत सारी बार वहाँ पे डस्ट रहता है या फ़ैन प्रॉपर काम नहीं करता है, फ़ैन कभी कभी पुराना होता है तो डस्ट की वजह से वो ख़राब हो जाता है, तो ऐसे केस में वो फ़ैन से आवाज़ आती है। तो आपको बस वो फ़ैन को रिप्लेस करना है। तीन सौ चार सौ रुपये में CPU के ऊपर का फ़ैन आ जाता है। मैंने प्राइस बता दी है आपको, बस अभी आपको बदलना है तब आप बदलिए। ये थी कंडीशन नंबर टेन। तो ये तो मैंने कंडीशंस और Solution बता दिए दोस्तों, लेकिन एक इंपॉर्टेंट टिप्स भी मैं साथ में आपको बताना चाहूँगा। गर्मी के दिनों में अगर आपके घर में एसी नहीं है, आपके ऑफिस में एसी नहीं है, तो गर्मी के दिनों में आप जो भी लैपटॉप या कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो, कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो तो स्पेशली जो उसका केस रहता है ना बाहर का, उसे खोल के रखिए ताकि वो कूल हो। अगर आप आठ आठ नौ नौ घंटा कंप्यूटर यूज़ करते हो तो एटलीस्ट वो कूल, उसको हवा मिले, तो वो केस खोल के रखो। आप CPU को ऐसे खिचड़ी में मत रखो कहीं पर, राइट। ऐसे लोग ट्रॉली में अंदर एकदम दबा दबा के रख देते, तो ऐसे केस में उसकी लाइफ बहुत कम होती है क्योंकि वो ज़्यादा हीट होता है, तो उसे कूल होना बहुत ज़रूरी है। भाई गर्म होता है, भाई गर्म, राइट, गर्म नहीं होना देना है। और लैपटॉप अगर आपका गर्म होता है तो उस केस में आप कूलिंग पैड भी खरीद सकते हैं, जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ मेरे ऑफिस में जो भी लैपटॉप, जितने भी लैपटॉप है उन सभी के लिए मैंने कूलिंग पैड लिया है, जो यहाँ पे आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है। और ये यूएसबी के साथ कनेक्ट होता है, सिंपल है, यूएसबी लगा दोगे वो कूल करता रहता है नीचे से, राइट। और ये बहुत ही बेहतरीन है। अगर आप इसे लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैं अमेज़न की लिंक आपके लिए छोड़ देता हूँ, आप पकड़ लेना, मतलब आप वहाँ से ले लेना, आ, मुझे भी थोड़ा सा कमीशन मिल जाएगा। ओके, एक्स्ट्रा कॉस्ट तो आपको लगने वाली नहीं है, लेकिन अगर आप खरीदना चाहते हैं लैपटॉप के लिए कूलिंग पैड तो आप ज़रूर ले सकते हैं। फिलहाल तो ये मैंने टिप्स आपको सारी बता दी है, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है कि भाई कौन कौन से कंडीशन में क्या क्या आपको Solution रहने वाला है। वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कर लेना। साथ ही में मेरे कंप्यूटर कोर्सेज की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। अगर आपको मेरा टीचिंग स्टाइल पसंद है, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ आपको समझ में आता है, तो ज़रूर चेक कीजिए मेरे कोर्सेज। साथ ही में मेरे जितने भी चैनल है, learn more, real tutorial, Excel tutorial, सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक करना। अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, सिखाते रहना। आखिर मैं बाय बाय कहूँगा।